उत्राखंड के चार पवित्र धार्मिक स्थलों के दर्शन करने से चार धाम यात्रा पूरी होती है इसे हिंदूओं के पवित्र तीर्थ के रूप में भी जाना जाता है लेकिन इस बार इस यात्रा मार्ग पर समय से पहले बर्फ के पिगलने से लोग चिन्ति थे इस्थानिय लोगों के लिए भी ये चिन्ता का विशय बन गया है पिछले साल के मुकाबले बर्फ का तेजी से पिगलना इसलिए भी चिन्ता जनक है क्योंकि इस से छेत्र में पीने के पानी का संकट पैदा हो सकता है देखने में आ रहा है कि हिमालाई चेत्रों में भी बड़े बड़े जल सोत धीरे उनका जले स्तर घट रहा है और गाओं में पैजल का बड़ा संकट देखने को आ रहा है प्रशासंस श्रधालूओं के यात्रा में शामिल होने की तैयारी में जुटा है यात्रा मार्ग के साथ सडकों की मरम्मत का काम भी किया जा रहा है अगामी यात्रा 17 से अपरेल से श्तरड होनी है उसको लेते हैं भी आवशर काम होने है और मास्र प्लान के निर्मांण कारवे को लेते हो है जो भी डावर्जन मार्ग बनने हैं जो भी रोड्स हैं, वो इंटरपट हो रहा हैं तो इसलिए मैं समझता हूँ कि इसमें तनमेता के साथ पूरी समर्पन के साथ इस कारे को करना है और उस यात्रा को सफल बनाना है चारधाम यात्रा पर उत्राखंड के मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने भी कहा है कि राज्य सरकार ने यात्रा को सुचारू और परिशानी मुक्त बनाने के लिए सभी इंतजाम किये हैं करिक दो आप करिक दो करिक दो झाल झाल